जिन साथियों तक ये वीडियो पहुंच पा रहा है सभी इस वीडियो को पूरा देखिए और अपने सभी साथियों में वीडियो को शेयर जरूर से कर दीजिए। आप सभी की डीसी थ्योरी का रिवीजन होने जा रहा है, क्योंकि हमारे सामने नए स्टूडेंट, नया बैच शुरू हुआ था जिसमें डीसी थ्योरी वापस हमें कंप्लीट करवानी पड़ेगी, तो आपका रिवीजन हो रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, रिवीजन कीजिए भाई, पढ़िए लिखिए, मौज कीजिए, बाकी सब राजी खुशी होगा। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले डीसी थ्योरी की बात आती है, लेसन शुरू करते हैं तो सबसे पहले बात आती है परिचय की। साहब डीसी थ्योरी की आवश्यकता क्यों पड़ गई? देखिए इस लेसन के अंदर हम डीसी परिपथ जितने भी होते हैं उनसे संबंधित जितने नियम होते हैं वो देखेंगे, डीसी परिपथ होता क्या है वो देखेंगे, और डीसी परिपथ जो होते हैं कितने प्रकार के होते हैं वो सब चीजें हम इस वीडियो में या फिर क्लास में देखने वाले हैं। शुरू करें। यहां पर सबसे पहले बात आती है परिचय की। देखिए परिचय से यही मतलब होता है कि यहां पर इस लेसन का नाम का मतलब समझा जाए। परिचय, भाई आप किसी के घर पे जाते हो, जाते हो या फिर कोई ब्याह सगाई पता ही में चल गया भाई, जार बंडे बैठ गा पे पावना कीजिए। अब छोरी को बाप आओ लो भाई साहब नाम फलाणो, गांव डिकाणो, दो दो तीन चीजें पूछ लो, तो ये सब क्या है? परिचय है। परिचय क्यों हुआ? क्योंकि हम थे वहां पे, ठीक है। परिचय क्यों हुआ? क्योंकि हम वहां पे थे। तो इसका परिचय क्यों होगा? क्योंकि ये यहां पे है, डीसी थ्योरी यहां पर है। तो यहां पर डीसी थ्योरी से मतलब है कि डीसी थ्योरी होती क्या है। भाई देखिए विद्युत धारा सभी लोग जानते होंगे। सबसे पहले विद्युत धारा, विद्युत धारा सभी लोग जानते होंगे। भाई विद्युत धारा क्या होती है? इलेक्ट्रॉन्स का प्रवाह होना विद्युत धारा कहलाता है। इलेक्ट्रॉन्स का प्रवाह होना विद्युत धारा कहलाता है। विद्युत धारा कितने प्रकार की होती है भाई? गतिज और स्थितिज या स्थिर। स्थिर लिख देता हूं भाई, ठीक है। अब यहां पर गतिज विद्युत धारा वह है जो तारों की सहायता से एक स्थान से, एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाती है, ठीक है। ये हो गई गतिज। भाई कोई वायर है, वायर में से करंट फ्लो करवाई जा रही है, तो वो क्या हो गई? गतिज विद्युत धारा हो गई। उसे ही तो कहेंगे ना भाई, ये वायर यहां से लगाया हमने, यहां पर सॉकेट में वायर लगा दिया और अब ये विद्युत धारा मैं एक किलोमीटर दूर तक लेकर के जा रहा हूं, तो ये कौन सी विद्युत धारा हो गई? गतिज विद्युत धारा हो गई। क्यों हो गई? क्योंकि ये विद्युत धारा इतनी दूर चली गई। इसके बाद में आती है स्थिर, स्थिर विद्युत धारा। स्थिर विद्युत धारा कौन सी होती है? स्थिर विद्युत कौन सी होती है? जो विद्युत धारा जहां पर बनती है वहीं पर खत्म हो जाती है, वह विद्युत स्थिर विद्युत कहलाती है। कोई विद्युत है, बनी, खत्म हो गई। एग्जाम्पल देता हूं, आप कुर्सी पर बैठे हैं घर पे, ठीक है, पटलाए कर रहे हैं, बैठे हैं, बातें कर रहे हैं आराम से भाई, कोई तीसरा आदमी आता है, आप आराम से उसके कुर्सी के रगड़ रहे हैं, आहा मजा आ रहा है, खुजली चल रही है पीठ पे, आहा मजा आ रहा है ना। तीसरा आदमी आया, भाई साहब भाई साहब, जैसे ही हाथ लगा था अगले के यार झटका लगता है, यार ये क्या हो रहा है। वो है स्थिर विद्युत। क्यों? क्योंकि कुर्सी है क्या है, कुर्सी के अंदर थे इलेक्ट्रॉन, वो इलेक्ट्रॉन आया हमारे अंदर, अभी वो इलेक्ट्रॉन हमारे अंदर ही है, लेकिन इन इलेक्ट्रॉन्स को दूसरी जगह पर जाने के लिए जगह चाहिए या फिर रास्ता चाहिए। जैसे ही तीसरा आदमी आता है, मुझे हाथ लगाता है, कुर्सी का इलेक्ट्रॉन मेरे अंदर आया, मेरा इलेक्ट्रॉन उस व्यक्ति के अंदर जाएगा। ये होती है स्थिर विद्युत। इसको हम तारों की सहायता से एक जगह से दूसरी जगह पर नहीं ले गए, ये विद्युत जहां बनी वही खत्म हुई, ठीक है, तो ये कहलाती है स्थिर, स्थिर विद्युत। ठीक है, एग्जाम्पल समझ में आ गया। अब यहां पर जो हमारे पास गतिज विद्युत है, ये दो प्रकार की होती है। कौन कौन सी? एसी और डीसी। एसी की फुल फॉर्म होती है अल्टरनेटिंग, अल्टरनेटिंग करंट या फिर प्रत्यावर्ती धारा, प्रत्यावर्ती धारा। अब यहां पर जो डीसी होती है इसकी फुल फॉर्म होती है डायरेक्ट करंट, डायरेक्ट करंट। इसको अगर हिंदी में बोले तो दिष्ट धारा आप बोल सकते हैं, दिष्ट धारा। भाई देखिए एग्जाम में डीसी आ सकता है, डायरेक्ट करंट आ सकता है, दिष्ट धारा आ सकता है, कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, ठीक है। तीनों नाम आपको याद होने चाहिए। एसी की फुल फॉर्म दोनों आ सकती है, अल्टरनेटिंग करंट आ सकता है या फिर प्रत्यावर्ती धारा आ सकती है, दोनों आपको याद होनी चाहिए। तो ये तो हो गई हमारे पास विद्युत धाराएं दो प्रकार की होती है। साहब अंतर क्या होता है? देखिए यहां पर हमारे पास जो एसी है ना, वैसे तो इसका अलग से लेसन है प्रॉपर, जैसे कि डीसी के लिए दिया हुआ है वैसे ही एसी के लिए एक दिया हुआ है, लेकिन मैं आपको बता दूं एसी जो है, एसी के अंदर होती है वेव, ठीक है, एसी के अंदर होती है फ्रीक्वेंसी। इंडिया के अंदर एसी होती है, जितने भी आप घर वगैरह देखते हैं सब एसी पर चल रहे हैं, और इसके अंदर 50 हर्ट्ज हमारी इंडिया में फ्रीक्वेंसी आती है। अमेरिका की बात करें तो अमेरिका में 60 हर्ट्ज आती है, क्योंकि अमेरिका हमसे आगे है, पहले था अब तो हम आगे हो गए ना। लेकिन बात ऐसी है कि सब अगर फ्रीक्वेंसी को ही बढ़ाने से अगर हम आगे हो जाते हैं तो क्यों नहीं बढ़ाते भाई? फ्रीक्वेंसी को अगर आगे बढ़ा दे भाई, 60 हर्ट्ज हम भी बना सकते हैं, कोई बड़ी चीज है नहीं है ना। क्योंकि मैं आपको बताऊं कि जो जनरेटर की रोटेटिंग होती है ना, मतलब जो जनरेटर घूमता है उस पर ही हमारी फ्रीक्वेंसी डिपेंड करती है, तो उसकी, अ, रोटेशन को घुमा करके और तेज बढ़ा करके हम क्यों फ्रीक्वेंसी ज्यादा नहीं बना सकते? वो इसलिए नहीं बना सकते, फैन बना हुआ है, सॉकेट बना हुआ है, स्विच बना हुआ है, ये सभी 50 हर्ट्ज पर चलने वाले हैं। 50 से 60 हर्ट्ज करने का मतलब है भारत के अंदर जितने भी उपकरण है सबको चेंज किया जाए और वापस नए लगाए जाए 60 हर्ट्ज पे चलने के लिए। भारी पड़ गया मामला।
इंडिया इंडिया घाटे में, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। तो इसीलिए भाई जो चल रहा है उसको चलने दीजिए, जो पढ़ा है वो पढ़ने दीजिए। तो यहाँ पर ये पचास हर्ट्ज इंडिया में आती है, ये तो हो गई हर्ट्ज की बात। लेकिन जो हमारे पास डीसी होती है, डायरेक्ट करंट होती है, इसमें कोई वेव नहीं होती, इसमें फ्रीक्वेंसी होती है जीरो। इसमें फ्रीक्वेंसी कितनी थी? पचास हर्ट्ज। इसमें कितनी होती है? जीरो हर्ट्ज, ठीक है भाई, हर्ट्ज होती है, ठीक है, हर्ट्ज क्या, एच जेड, एच जेड से आप इसको प्रदर्शित कर सकते हैं, हर्ट्ज, हर्ट्ज नहीं हर्ट्ज। इस पे बहुत बड़ा पंगा हो गया था एक बार, हर्ट्ज पे हर्ट्ज पे, तो क्या है इसको हर्ट्ज समझना है, क्या हर्ट्ज, तो ये हर्ट्ज हो गया। अब यहां पर इसके अंदर जीरो फ्रीक्वेंसी होती है, ये होती है आपकी डीसी। यहां तक कोई समस्या, एसी डीसी में कोई कोई दिक्कत? भाई सर ये चीज समझ में नहीं आई, बहुत बड़ी चीज बता दी आपसे, आपने हमसे झिल नहीं रही, दोबारा से परिवर्तन कीजिए, दोबारा से चेंज कीजिए, दोबारा बताइए, ऐसा कोई किसी के दिमाग में doubt? Sir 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 please sir, sir excuse me sir, no sir, no, not allowed, no, it's okay, go, ठीक है। अब यहां पर यह हो गई विद्युत धारा। अब इसके बाद में बात आती है, ये जो लेसन है ना, इसका पूरा नाम है डीसी थ्योरी और डीसी परिपथ। परिपथ था डीसी परिपथ। अब ये परिपथ क्या होते हैं, ये परिपथ क्या होते हैं भाई? देखिए हम रास्ते से जाते हैं वो एक पथ है, हम रास्ते से जाते हैं वो एक पथ है, लेकिन अगर रास्ता कहीं से टूटा हुआ हो तो हम उसे परिपथ नहीं बोल सकते। रास परिपथ उसे ही कहेंगे जो पूरा प्रॉपर हो। जैसे कि मैं आपको बताऊं, ये मेरे पास एक रास्ता है और अगर यहां से ये टूटा हुआ है तो मैं इसे परिपथ नहीं कहूंगा, और अगर ये जुड़ा हुआ है तो मैं इसे परिपथ कहूंगा। परिपथ का मतलब होता है बंद, ठीक है, परिपथ का मतलब बंद पथ, मतलब बंद रास्ता। तो ये हो गया परिपथ। अब ये जो परिपथ होते हैं तीन प्रकार के होते हैं, श्रेणी, समांतर और मिश्रित। मिश्रित के अंदर ये श्रेणी और समांतर दोनों आ जाएंगे, ये भी एग्जांपल देकर के मैं बता दूंगा। यहां पर मेरे पास जो श्रेणी परिपथ है इसके अंदर क्या होता है भाई, जैसे कि ये आपको ये परिपथ दिखाई दे रहा है, ये रेजिस्टेंस मैंने लगाए हैं, श्रेणी क्रम में लगाए हैं, जरूरी नहीं है यहाँ रेजिस्टेंस हो, यहाँ इंडक्टिव लोड हो सकता है, यहाँ पर कैपेसिटिव लोड हो सकता है, ठीक है। मैं यहाँ पर रेजिस्टेंस मान करके चल रहा हूं, आप चाहो तो यहाँ पर इंडक्टिव और आप कैपेसिटिव लोड भी लगा सकते हो। मैं यहाँ पर इंडक्टिव और कैपेसिटिव लोड लगा लेता हूं, ठीक है। बात समझ में आ गई? है तो श्रेणी, जुड़े तो सब श्रृंखला में है, तो यहां पर यह होता है श्रेणी परिपथ। ये क्या होता है भाई? श्रेणी परिपथ। श्रेणी परिपथ में क्या होता है कि जो करंट होगी ना, करंट यहां से पांच एम्पियर जा रही है तो यहां भी पांच रहेगी, यहां भी पांच रहेगी और यहां भी पांच रहेगी। करंट सभी में समान रहती है, लेकिन जो वोल्टेज यहां से हम 240 भेज रहे हैं, ठीक है, जो 240 हम यहां से वोल्टेज भेजेंगे, ये वोल्टेज बट जाएगी इन तीनों के अंदर अलग अलग।
इसके अंदर डेढ़ सौ हो जाएगी, इसके अंदर मान लो पचास हो जाएगी, बाकी कितनी बच गई, इसके अंदर सौ हो जाएगी, सॉरी पचास बच गई, इसके अंदर पचास हो जाएगी। तो इस तरह से वोल्टेज बढ़ जाएगी। श्रेणी के अंदर क्या होता है कि वोल्टेज बढ़ जाती है, करंट आगे से जो आती है वो सेम रहती है, करंट जो आगे से आ रही है वो सेम है। पांच एम्पियर हमने भेजी, सभी के अंदर पांच पांच एम्पियर है। वोल्टेज हमने दो सौ चालीस दी, वो दो सौ चालीस वोल्टेज अलग अलग बढ़ चुकी है। तो ये तो हो गया श्रेणी परिपथ। अब श्रेणी परिपथ के अंदर दो पथ होते हैं, ठीक है, कौन कौन से, एक तो लघु परिपथ, लघु परिपथ, और एक होता है, अ, ओपन, खुला परिपथ, खुला परिपथ। ये लघु परिपथ जो है इसे हम शॉर्ट सर्किट, शॉर्ट परिपथ बोल सकते हैं, शॉर्ट सर्किट, ठीक है, शॉर्ट सर्किट। भाई परिपथ को हम अंग्रेजी में सर्किट बोलते हैं। गगन जी आए नहीं आए, ठीक है भाई। अब यहां पर जो खुला है इसको हम ओपन सर्किट बोलते हैं, ओपन सर्किट। अब इसका एग्जाम्पल मैं देना चाहूंगा, जैसे कि मान लो कि यहां से ये टूट गया वायर, ये कौन सा परिपथ हो गया, ये परिपथ हो गया हमारे पास खुला परिपथ या फिर ओपन सर्किट। ओपन सर्किट में देखिए क्या होगा, यहां से करंट आई, ठीक है, ये करंट यहां से जा रही है, यहां से जा रही है, यहां करके रुक गई, रुक गई भाई, ओपन है। अब आप मेरे को एक चीज बताइए, ये ओपन है तो यहां पर रेजिस्टेंस कितना होगा, अनंत। रेजिस्टेंस कितना होगा, अनंत, क्योंकि करंट अगर आगे नहीं बढ़ पा रही है ना, तो करंट के लिए ये चाहे अपने लिए टूटा हुआ हो, लेकिन करंट के लिए तो ये रेजिस्टेंस ही ना, करंट के लिए तो ये बाधा ही है ना, तो करंट के लिए ये बाधा है। और ये बाधा कितनी है, ये बाधा है अनंत। कितनी बाधा है, अनंत बाधा। तो ये तो हो गया हमारे पास ओपन सर्किट। ओपन सर्किट के अंदर रेजिस्टेंस कितना होता है, अनंत। परिपथ, सॉरी प्रतिरोध, प्रतिरोध कितना होता है भाई, अनंत होता है। और इसके अलावा इसके अंदर जो करंट रहेगी, करंट कितनी रहेगी, करंट। अब करंट शून्य कैसे रहेगी, करंट, करंट देखिए करंट यहां पर शून्य कैसे रहेगी, देखिए यहां से जो है हमने करंट भेजी तो सही, पांच एम्पियर यहां से जा तो रही है, लेकिन ये पांच एम्पियर यहां से आगे नहीं जा रही है, ये पांच एम्पियर यहां से आगे नहीं जा रही है, तो यहां पर तो जीरो ही है, यहां पे जीरो ही है, तो ओपन सर्किट के अंदर जो करंट होगी वो जीरो होगी। बात समझ में आ गई। जो ओपन सर्किट में रेजिस्टेंस कितना होता है भाई, अनंत, और करंट जीरो। क्यों होती है पता चल गया, क्योंकि ये टूटा हुआ है, यहां पर रेजिस्टेंस हाई होगा, रेजिस्टेंस हाई है तो करंट वैल्यू जीरो, ठीक है। अब यहां पर इसके बाद में लघु परिपथ आता है, इसके बाद में श्रेणी परिपथ में लघु परिपथ आता है। किसी कारणवश मान लीजिए कि ये दोनों वायर शॉर्ट हो गए, फेज और न्यूट्रल के दोनों वायर शॉर्ट हो गए, तो ये क्या है हमारे पास, ये शॉर्ट सर्किट है। अब आप एक चीज बताइए कि यहां से मैं अगर इसको शॉर्ट कर दूं, क्या ये शॉर्ट कहलाएगा? नहीं कहलाएगा। क्यों नहीं कहलाएगा?
क्योंकि यहाँ पर क्या होगा, जो करंट यहाँ से जो जा रहा था ना, अब ये यहाँ पर तो लोड लगा हुआ है, तो करंट क्या करेगा, ये डायरेक्ट यहाँ से चला जाएगा, डायरेक्ट यहाँ से चला जाएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पर लोड नहीं है और करंट हमेशा आसान रास्ता देखता है, तो इसको आसानी लगा यहाँ पे, क्योंकि कोई लोड है नहीं, तो करंट यहाँ से गुजर जाएगा, आगे निकल जाएगा, यहाँ से करंट नहीं जाएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पर लोड है, यहाँ पर भारी मामला है, यहाँ पर आसान सा मामला है। ठीक है, इस तरह से काम होता है। अब यहाँ पर हम देख रहे थे लघु परिपथ यानी कि शॉर्ट परिपथ। किसी कारणवश ये दोनों यहाँ से शॉर्ट हो गए, किसी कारणवश ये दोनों यहाँ से शॉर्ट हो गए, तो शॉर्ट में क्या होता है, जो करंट होगा, करंट कितना हो जाएगा, अनंत, और इसके अंदर रेजिस्टेंस कितना हो जाएगा, प्रतिरोध, प्रतिरोध शून्य, बिल्कुल इसका उल्टा। अब ये पता है क्यों, दो वायर जुड़ गए। एक दूसरा एग्जांपल देता हूं, ये तीन फेज आ रहे हैं, ठीक है, इन तीन फेजों के अंदर से ये है आर, ये है वाई और ये है बी, ये आपस में यहां से शॉर्ट हो गए भाई साहब। इसके अंदर था पांच एम्पियर, इसके अंदर था पांच एम्पियर, दोनों में पांच पांच एम्पियर, दोनों शॉर्ट हो गए, मिलकर के कितना हो गया, जुड़ गया, करंट बढ़ी। तो शॉर्ट होने पर हमेशा करंट बढ़ेगा। जैसे ही यहां पर करंट बढ़ा और करंट अगर ज्यादा हो गया, इसका मतलब रेजिस्टेंस गिर गया। भाई करंट ज्यादा तभी होगा जब रेजिस्टेंस गिरेगा, ठीक है। तो यहां पर ये हो गया रेजिस्टेंस, तो ये वैल्यू यहां पर ही आ गई। अब इसके बाद में बात आती है समांतर परिपथ की। इसके बाद में बात आती है समांतर परिपथ की। समांतर को हम parallel circuit भी बोलते हैं, ठीक है। और यहां पर मैं ये समांतर परिपथ एक बना लेता हूं। ये अपन ने क्या बना लिया भाई, ये समांतर परिपथ अपन ने बना लिया। इसके अंदर क्या होगा कि यहां से हम देंगे 240 वोल्टेज, ठीक है। यहां पर क्या होगा, दोनों के अंदर वोल्टेज समान रहेगी, यहां पर दोनों के अंदर वोल्टेज समान रहेगी, जितनी वोल्टेज हम यहां से देंगे उतनी ही वोल्टेज ये लेंगे, ठीक है। अब यहां पर करंट की जो वैल्यू होगी, यहां पर 5 एम्पियर भेज रहे हैं तो ये 2 एम्पियर ले लेगा, ये 3 एम्पियर लेगा, कलर कर मतलब बिल्कुल इसके अपोजिट हो जाएगा। यहां पर करंट वैल्यू अलग अलग हो जाएगी, करंट वैल्यू अलग अलग हो जाएगी हुई। अब यहां पर एक चीज हमेशा याद रखना, जो घरों की वायरिंग में हम काम में लेते हैं समांतर परिपथ ही काम में लेते हैं, समांतर सर्किट ही हम काम में लेते हैं, घरों की वायरिंग हम समांतर में ही करते हैं। इसका कारण पता है क्या है, ये मान लीजिए एक रूम है और एक रूम के अंदर ये आपने यहाँ पर फैन लगा रखा है, यहाँ पर लैंप लगा रखा है और यहाँ पर आपने, चलो एसी की तो नहीं है अपनी बस की बात, लेकिन लगा लेते हैं, ठीक है भाई। ये अपन ने एसी लगा ली, तीनों चीज हमने लगा ली, लग गई। अब मान लो किसी कारणवश एसी उड़ गया, उड़ गया साहब, देखो खर्चा तो आएगा है ना, खर्चा तो आ गया, लेकिन अब समझने के लिए इसको उड़ाना पड़ेगा। ये हमने एसी उड़ा दिया भाई, एसी उड़ गया।
दो चीजें और लग रही थी, तो इसको फेज यहाँ से मिलता रहेगा और इसको न्यूट्रल यहाँ से मिलता रहेगा, तो फेज इन दोनों के अंदर जाएगा, न्यूट्रल यहाँ से दोनों के अंदर जाएगा, जा रहा है। मतलब सिर्फ एसी उड़ा है, बाकी सामान तो चल रहा है हमारा। और गलती से मान लो कि यहाँ पर भी हमने ये एक एसी लगा रखा है, ये फैन लगा रखा है और ये कूलर लगा रखा है, यहाँ पर ये एसी उड़ गया साहब, अब तीनों चलेंगे? नहीं चलेंगे। क्यों? क्योंकि ये सर्किट यहीं से ओपन हो गया और ओपन होते ही रेजिस्टेंस हो जाएगा हाई, करंट वैल्यू जीरो, इसीलिए क्या हो जाएगा भाई, यहाँ पर भी मामला गड़बड़। तो इसीलिए हम घरों के अंदर समांतर का काम, काम में लेते हैं समांतर को, इसलिए क्योंकि अगर एक लैंप खराब हो जाए, एक फैन खराब हो जाए, तो बाकी उपकरण हमारे रेगुलरली काम करेंगे, इसीलिए हम समांतर का प्रयोग करते हैं। समझ में आ गई बात? समांतर का प्रयोग इसलिए करते हैं। अब समांतर के अंदर भी दो प्रकार के सर्किट होते हैं, एक तो होता है लघु परिपथ, एक होता है लघु परिपथ और एक होता है भाई ओपन सर्किट। ओपन सर्किट, ये ओपन लघु, ये मैंने यहां पर बता दिया है कि ओपन को क्या बोलते हैं, लघु को क्या बोलते हैं, तो ये बार-बार मैं नहीं बता रहा। अब यहां पर समांतर के अंदर जैसे ही लघु होगा तो क्या हो जाएगा, जैसे ही समांतर में शॉर्ट सर्किट हुआ तो क्या होगा, अरे यही सब रहेगा, ठीक है, यहां पर यही रहेगा, ठीक है भाई। जैसे ही लघु होगा दो तार जुड़ेंगे, दो तार जुड़ेंगे, करंट वैल्यू अधिक होगी, करंट वैल्यू अधिक होगी, इसका मतलब रेजिस्टेंस गिर चुका है, इसलिए तो करंट ज्यादा हुआ ना। तो यहां पर जैसे ही लघु परिपथ होगा, शॉर्ट होगा, तो यहां पर प्रतिरोध कितना हो जाएगा भाई, अरे लघु हो रहा है, प्रतिरोध नगण्य, शून्य नहीं बोल सकते, नगण्य, नगण्य का मतलब होता है जिसको गिन ही नहीं सकते, जीरो कोई नहीं बोलेगा, यहां पर नगण्य बोलना है, ठीक है। यहां पर भी हम कोई वैल्यू थोड़ी ले रहे हैं, सौ दो सौ थोड़ी ले रहे हैं, नहीं ले रहे ना, यहां पर हम बोल रहे हैं अनंत, तो यहां पर हम बोलेंगे नगण्य, जीरो को नगण्य बोलना है, मतलब कम को नगण्य। हो सकता है भाई जीरो पॉ-, जीरो पॉइंट एक हो, हो सकता है ना जीरो पॉइंट दो हो, तो ऐसा हो सकता है। तो इसीलिए नगण्य जिसको हम गिन नहीं सकते, नगण्य का मतलब जिसको हम नहीं गिन सकते। तो यहां पर जैसे ही शॉर्ट हुआ, करंट वैल्यू कितनी हो जाएगी, अनंत, ठीक है, करंट वैल्यू अनंत और प्रतिरोध नगण्य, प्रतिरोध नगण्य। और ओपन में क्या हो जाएगा, ओपन में हो जाएगा प्रतिरोध अनंत, ठीक है, और करंट नगण्य, ठीक है। नगण्य और अगण्य की समस्या समझ में आएगी, जो नगण्य और अनंत चल रहा है इसमें कुछ समझ में आया? जीरो को नगण्य नहीं बोलना है, नगण्य इसलिए नहीं बोलना है क्योंकि कोई जरूरी नहीं है वहां पे नगण्य ही हो। अब जैसे कि मैं आपको एक बात बताऊं, यहां से ये शॉर्ट हुआ है, यहां से ये शॉर्ट हुआ है, ओपन तो नहीं हुआ, तो इसका मतलब रेजिस्टेंस तो यहां है, रेजिस्टेंस तो यहां है, लेकिन कितना है, नगण्य, जीरो नहीं कह सकते क्योंकि कुछ ना कुछ रेजिस्टेंस यहां पर जरूर बाकी है।
समझ में आई बात? तो ये थे आपके दो पार, दो प्रकार के सर्किट। अब तीसरा प्रकार का सर्किट होता है जिसमें श्रेणी भी आ जाता है और समांतर भी आ जाता है, ठीक है। ये श्रेणी हो गया मान लीजिए, और इसके अंदर ये समांतर हो गया, ये हो गया मिश्रित परिपथ, ये हो गया मिश्रित परिपथ। इसके अंदर दो चीजें रह गई है, फॉर्मूला रह गए, ठीक है भाई। इसके अंदर अगर हमें श्रेणी के अंदर अगर हमें प्रतिरोध ज्ञात करना हो तो कौन सा फॉर्मूला काम लेंगे? आर टी बराबर R one plus R two plus R three. और अगर समांतर की बात करें तो one upon R, R T बराबर one upon R one plus one upon R two plus one upon R three. अब जितने रेजिस्टेंस है उतने अपॉन लगा के लगाते जाइए, R two, R four, R three, R five जो भी है आपके पास लगाते जाइए। तो ये क्या हो गए, दोनों के फॉर्मूले हो गए। अब बात रही न्यूमेरिकल्स की, तो न्यूमेरिकल्स के लिए अलग से क्लास लगा दी जाएगी। वैसे हमारे लेजेंड्स को तो आती है, और आपको कोई समस्या है तो बता दीजिएगा। तो अभी के लिए इतना ही काफ़ी है भाई, मिलते हैं इसी प्रकार के धमाकेदार वीडियो में फिर से। वैसे धमाकेदार तो कुछ था नहीं इसमें, था क्या कुछ? नहीं था, था? अरे भाई इनको लगा। देखिए धमाकेदार बहुत चीज़ें होती है, अभी मैं कुछ नहीं बोलने वाला क्योंकि नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं, नेक्स्ट क्लास में बोलेंगे, ठीक है। धन्यवाद।